हेलो दोस्तों, all in one TET channel में आप सभी का स्वागत है। 6421 प्रधानाध्यापकों की नियुक्ति प्रवेश परीक्षा से BPSC के द्वारा जो है नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है और आप सभी अभ्यर्थियों की आज से आवेदन की प्रक्रिया जो है शुरू हो जाएगी। जी हाँ दोस्तों, अगर आप बिहार के माध्यमिक एवं उच्च माध्यमिक विद्यालय में शिक्षक बनना चाहते हैं तो आप सभी तमाम अभ्यर्थियों के लिए जो लोग योग्य हैं, आप लोग जो हैं आवेदन कर सकते हैं। देख सकते हैं कि राज्य के उच्च माध्यमिक विद्यालयों में पहली बार 6421 प्रधानाध्यापकों की नियुक्ति परीक्षा के आधार पर होगी। इसमें महिला उम्मीदवारों के लिए इक्कीस सौ उन्नासी पद सुरक्षित रहेंगे। बिहार लोक सेवा आयोग को परीक्षा कराने की ज़िम्मेदारी जो है दी गई है, यानी कि BPSC आपकी परीक्षा लेगी। आयोग की ओर से प्रधानाध्यापकों की नियुक्ति के लिए शनिवार से आवेदन की प्रक्रिया शुरू कर दी जाएगी, यानी कि आज से आवेदन आपके लिए जाएँगे। इसके पहले प्राचार्यों की नियुक्ति परीक्षा के आधार पर नहीं होती थी, साक्षात्कार और अनुभव के आधार पर प्रधानाध्यापकों की नियुक्ति होती रही है। इसमें वरीयता के आधार पर प्रभारी प्रधानाचार्यों और प्रधानों की नियुक्ति होती रही है। आयोग की ओर से परीक्षा संबंधी पूरी जानकारी वेबसाइट पर उपलब्ध है, आप लोगों के लिए भी अपने चैनल पर उपलब्ध करा दी जाएगी वीडियो के माध्यम से। वहीं पे ऑनलाइन आवेदन की अंतिम तिथि जो रखी गई है, लास्ट डेट जो है रखा गया है 28 मार्च तक है। आप लोग जो है आज से आवेदन कर सकते हैं। उच्च माध्यमिक विद्यालयों में प्रधानाध्यापक बनने के लिए कम से कम आठ वर्ष कार्य अनुभव होना जरूरी है। आप प्राइवेट से हो, सरकारी विद्यालय में पढ़ा रहे हो, लेकिन आपके पास अनुभव हो तभी आप आवेदन कर सकते हैं। इसके अलावा माध्यमिक विद्यालयों में दस वर्षों का अनुभव जरूरी होगा। साथ ही साथ सीबीएसई, सीबीएसई, बीएसईबी और आईसीएसई से अस्थायी संबद्धता प्राप्त माध्यमिक विद्यालय में बारह वर्ष रेगुलर सेवा होना जरूरी है, तभी जाकर आप फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। सरकार की ओर से प्रधानाध्यापकों के लिए वेतनमान जो दी जाएगी पैंतीस हज़ार और समय पर अन्य भत्ते जो है शामिल होंगे। ऑब्जेक्टिव टाइप प्रश्न जो है पूछे जाएंगे। देख सकते हैं प्रधानाध्यापकों की नियुक्ति के लिए लिखित परीक्षा का आयोजन किया जाएगा। परीक्षा में 150 प्रश्न पूछे जाएंगे। सभी प्रश्न जो होंगे ऑब्जेक्टिव टाइप यानी बहुविकल्पीय होंगे। इसमें समान अध्ययन से 100 अंक के प्रश्न पूछे जाएंगे और बीएड कोर्स से संबंधित 50 अंक के प्रश्न जो है परीक्षा में पूछी जाएगी। तो आप सभी अभ्यर्थी से डेढ़ सौ क्वेश्चन पूछे जाएंगे डेढ़ सौ अंक के लिए। इस परीक्षा में जो है ओ एम आर सीट पर आपकी ली जाएगी। प्रत्येक प्रश्न के लिए एक अंक निर्धारित है। वहीं पे प्रत्येक गलत के लिए 0.25 अंक काटे जाएंगे। वहीं पे प्रश्न अनुत्तरित होने पर शून्य अंक दे होगा। परीक्षा की अवधि दो घंटे की होगी। इसमें साक्षात्कार नहीं लिया जाएगा। देख सकते हैं 28 मार्च तक जो है आप ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। डेढ़ सौ प्रश्न पूछे जाएंगे, पैंतीस हज़ार आपको वेतन मिलेंगे और अन्य भत्ते आपको मिलेंगे। देख सकते हैं वैकेंसी जो है आपकी, देख सकते हैं जनरल वर्ग के लिए जो है पच्चीस सौ इकहत्तर कुल सीट है, ई डब्ल्यू एस के लिए छः सौ उनचालीस सीट है, एस सी के लिए एक हज़ार सत्ताईस सीट है, एस टी के लिए छियासठ सीट है, ई बी सी के लिए ग्यारह सौ छः सत्तावन सीट है, पिछड़ा वर्ग के लिए सात सौ उन्नासी सीट है। उसके बाद पिछड़ा वर्ग महिला के लिए एक सौ बिरानवे सीट है। कुल मिलाकर छः हज़ार चार सौ इक्कीस कुल पद है। महिला वर्ग में देखेंगे तो आरक्षण में 903 जो है अनारक्षित वर्ग के लिए है। वहीं पे ई डब्ल्यू एस के लिए एक सौ नवासी, एस सी के लिए तीन सौ पचासी, एस टी के लिए बीस, ई बी सी के लिए चार सौ छब्बीस, पिछड़ा वर्ग के लिए चार सौ, ई बी सी के लिए चार सौ छब्बीस, पिछड़ा वर्ग के लिए दो सौ छप्पन और पिछड़ा वर्ग महिला के लिए जीरो सीट है। कुल मिलाकर इक्कीस सौ उन्नासी कुल पद हैं। तो अगर आप योग्य हैं, आवेदन करना चाहते हैं तो BPSC के ऑफिशियल वेबसाइट पर जाके आप आवेदन आज से कर सकते हैं। आवेदन की प्रक्रिया जो है प्रारंभ हो चुकी है आप सभी तमाम अभ्यर्थियों के लिए। दोस्तों, और हर अपडेट सबसे पहले पाना चाहते हैं, अपडेटेड रहना चाहते हैं तो अपने चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन उसे दबा दें और हो सके तो इस वीडियो को अपने दोस्तों में भी शेयर कर दें। पूरे वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद।